Hello friends, welcome again in Flying Civic Investment. तो आज के वीडियो में बात करेंगे रैलीज इंडिया के स्टॉक के बारे में, जो कि एक टाटा का एग्रोकेमिकल स्टॉक है एंड करंटली बहुत ही अच्छे वैल्यूएशन पे अवेलेबल है। अगर लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से देखा जाए और इवन शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव से भी देखा जाए तो काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ये स्टॉक मिल रहा है। तो ये स्टॉक आप देख रहे हैं कि जो ये ब्लैक लाइन आपको स्क्रीन पे दिख रही है, it is 200 day moving average and the black red line is 50 day moving average. तो स्टॉक जो है अपने दोनों मूविंग एवरेज से नीचे ट्रेड कर रहा है। मींस जो 200 डे मूविंग एवरेज होता है वो करीब 8 मंथ की एवरेज प्राइस होती है, उससे काफ़ी नीचे ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है। और आरएसआई भी आप देख सकते हैं अराउंड 45 की आरएसआई है, जबकि ये आरएसआई, ये स्टॉक अपनी 72 की आरएसआई पे भी ट्रेड करा है, इसने 68 की भी आरएसआई पे पे भी ट्रेड करा है। तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स के साथ ये स्टॉक काफ़ी अच्छे वैल्यूएशन पे अभी करंटली अवेलेबल है। और अगर आप देखें कि अभी रिसेंटली इसने जनवरी के अंदर थ्री थ्री वन फोर, तीन सौ चौदह रुपये का हाई लगाया था। अगर वो प्राइस रेंज भी हमें दोबारा देखने को मिलती है विद इन 6 मंथ, तो आप देख सकते हैं कि अराउंड करंट प्राइस से हमें 21% के रिटर्न देखने को मिल सकते हैं, जो कि एक डिसेंट रिटर्न है in in the span of 6 month. तो आगे हम इस वीडियो में इस कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में बात करेंगे और क्या इसके टेक्निकली इसके टारगेट बनते हैं उसकी बात करेंगे। उससे पहले अगर आप चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe ज़रूर कर लें और चैनल की प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके आप जो Future Multibagger सीरीज़ है, इलेक्ट्रिकल व्हीकल से रिलेटेड स्टॉक मैंने अपलोड कर रखे हैं वो आप देख सकते हैं, और एक mid cap multibagger, ये प्लेलिस्ट जो है आप ज़रूर एक बार विजिट करें, जिससे आपको काफ़ी अच्छे स्टॉक्स के बारे में जानकारी मिलेगी। तो रैलीज इंडिया के स्टॉक के मैं फंडामेंटल्स की बात करूं तो ये अराउंड 5000 करोड़ मार्केट कैप की कंपनी है। अभी ये small cap कैटेगरी में आती है और इसके बहुत अच्छे चांसेज है आने वाले फ्यूचर में कि ये small cap से mid cap में मूव होगी और mid cap से लार्ज कैप में। तो करंट प्राइस 257, 259 के आसपास का प्राइस है इसका, और हाई इसका 340 लगाया था इसने अभी recently in in recent 52 weeks. Book value 79 की आती है। स्टॉक का पी जो है 24 है, इंडस्ट्री का पी 23 है। जो दो चीज़ें आपको वैल्यूएशन के लिए देखनी होती है वो सबसे पहले आप स्टॉक के पी को इंडस्ट्री के पी से कंपेयर करते हैं, then आप ये देखते हैं कि जो स्टॉक है उसका मीडियन पी क्या आता है पिछले 1 ईयर का। लाइक अगर 1 ईयर के मीडियन पी की बात करें तो वो इससे अराउंड 26.4 आता है and currently stock is trading at 24। तो उस हिसाब से कंपनी सस्ते वैल्यूएशन पे दिखती है, तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे एक नज़र आती है मुझे। अगर प्राइस चार्ट की बात करें तो आप यहाँ स्क्रीनर पे भी देख सकते हैं, these are the moving averages and 50 day moving average and 200 moving average and stock is trading below both of the moving averages. Enterprises value आप देखोगे कि इसके मार्केट कैप से कम आएगी, डेट है कंपनी के पास, उससे डबल इनके पास कैश इक्विवेलेंट है, तो ये एक डेट फ्री कंपनी है। और स्क्रीनर के अकॉर्डिंग इनकी इंट्रिंसिक वैल्यू 2246 इन्होंने कैलकुलेट की है, तो ये भी अगर इतनी हम नहीं माने तो भी काफ़ी अच्छे इंट्रिंसिक वैल्यू है और स्टॉक अभी अपनी इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे हमें अवेलेबल है। क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो कंपनी की सेल है जो काफ़ी इंक्रीजिंग ऑर्डर में आपको दिखेगी और ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो है 60 करोड़ का है दिसंबर 2020 के अंदर and operating profit margin is 11%, जो कि मार्च 2020 के अंदर माइनस थ्री परसेंट था। वहाँ से कंपनी ने अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को इम्प्रूव किया है और अभी 11% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। आप ईपीएस देखोगे कंपनी का तो उसमें भी कंसिस्टेंसी नज़र आएगी, जो कि टाटा ग्रुप की कंपनी है, तो इस पर्टिकुलर सेगमेंट से आप ये एक्सपेक्ट कर सकते हो। और ट्रेलिंग 12 मंथ की जो सेल है वो भी 2300 करोड़ की है, जो कि मुझे पिछले काफ़ी टाइम से हाईएस्ट एवर नज़र आती है। लाइक मार्च 2009 से ऐसी सेल कभी नहीं आई थी। और अगर एक्सपेंसेस के बाद आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें 295 का ट्रेलिंग 12 मंथ का प्रॉफिट है, जो कि काफ़ी डिसेंट प्रॉफिट है। एंड ईयरली अगर प्रॉफिट मार्जिन की बात करें तो वो 13% है, जिसको भी कंपनी ने पिछले छः महीने से इम्प्रूव किया है। सेल्स ग्रोथ आप पिछले थ्री इयर्स की 11% सेल्स ग्रोथ देख सकते हैं, जो कि एक डिसेंट। इस स्टॉक प्राइस CAGR है 53% है। देन कंपनी के जो रिजर्व है वो 1519 करोड़ है, वो भी काफ़ी डिसेंट नंबर है। आरओसीई का परसेंटेज अगर आप देखेंगे तो मार्च टू मार्च 2009 में जो 30% था, इसमें भी कंसिस्टेंसी नज़र आती है। एंड करंटली ये थोड़ा बिलो एवरेज है, इनसे 16% आता है। एंड शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न 50% जो स्टेक है वो प्रमोटर्स के पास है, जो कि मार्च 2018 से कांस्टेंट है। एफआईआई के पास भी अच्छा स्टेक है 8% का, डीआई के पास बहुत अच्छा स्टेक है 16% का। एंड डीआईआई के अंदर आप देख सकते हैं almost all the mutual funds having Rallis India in their portfolio. तो वहाँ से भी एक अच्छा कॉन्फिडेंस नज़र आता है। गवर्नमेंट के पास भी 0.41% का स्टेक है। एंड पब्लिक के अंदर आप देखोगे तो एक बहुत अच्छी खास बात आपको नज़र आएगी कि राकेश झुनझुनवाला के पास इसके 9.93% का स्टेक है। तो जो रिमेनिंग परसेंट बचता है अराउंड 15% का, वो जनरल पब्लिक के पास है। तो यहाँ से काफ़ी अच्छे टारगेट इस स्टॉक के नज़र आते हैं और स्टॉक जो 21% के जो टारगेट आपको इनिशियल सिक्स मंथ में भी देखने को मिल सकते हैं। तो आपको लॉन्ग टर्म के लिए इसमें मल्टीबैगर रिटर्न के भी लिए आप इसे होल्ड कर सकते हो। अगर इसके कंपनी के प्रोडक्ट की बात बारे में बात करें तो क्रॉप प्रोटेक्शन से रिलेटेड कंपनी प्रोडक्ट बनाती है, 77% रेवेन्यू उसी से आता है। Then 4% revenue crop nutrition से आता है, 16% रेवेन्यू सीड्स से आता है। एंड अगर आप लोकेशन वाइज इसके ब्रेकअप की बात करें तो नॉर्थ अमेरिका से 4%, इंडिया से 70%, एशिया एक्स इंडिया से 16%, North America 8% and South America to 4%। तो इसकी नेशनल इंटरनेशनल प्रेजेंस भी आपको नज़र आती है। And product wise crop protection के अंदर क्या क्या प्रोडक्ट कंपनी बनाती है, तो ये हर्बिसाइड्स बनाती है, फंगीसाइड्स बनाती है, देन इंसेक्टिसाइड बनाती है। तो कंपनी के पास इमेंस ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज़ है एज जो इंडिया है, एज यू ऑल नो कि एग्रीकल्चर डिपेंडेंट कंट्री है और 75% लोग जो है एग्रीकल्चर से रिलेटेड काम करते हैं। तो नेक्स्ट 20 टू 25 ईयर्स के लिए भी आप इस स्टॉक को होल्ड करते हो तो काफ़ी अच्छे रिटर्न, लाइक आप हंड्रेड एक्स भी इससे एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो that's all about this particular video. और आप Flying Civic चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे इस टाइप के और वीडियो आपके सामने आते रहे। Thank you for watching this video.